देखिए कैलकुलस का इंटीग्रल का एक टॉपिक है definite integral as a limit of sum, और एक्सरसाइज 7.7 ऑफ NCERT का कंसेप्ट है, NCERT के 7.7 का कंसेप्ट <clears throat> समझिएगा, नहीं 7.7 का नहीं, सॉरी 7.8 का है, 7.8 का है, ठीक है। पहले समझने की कोशिश करिए है क्या। एक तो कह रहे हैं सम, कुछ ऐड करने की बात कर रहे हैं, ठीक है, और limit of sum, limit मतलब लिमिटिंग वैल्यू, लिमिटिंग वैल्यू का मतलब जैसे आपने पढ़ा कि limit n tend to infinity, n tend to zero, very small part कहीं कुछ ऐड करने की बात कर रहे हैं। देखिए अगर आपको अभी कुछ करिएगा नहीं, अगर आपको मैं एक ट्रायंगल दे दूं, इसका बेस दे दूं, इसको थीटा दे दूं, हाइट सबको दे दूं, तो इसका एरिया निकाल सकते हैं ना। अच्छा, एक रेक्टेंगल दे दूं तो उसका एरिया निकाल सकते हैं, ठीक है। अब अगर मैं आपको ना रेक्टेंगल ना ट्रायंगल, उटपटांग टाइप का फिगर दे देता हूं, एक फंक्शन है y is the function of x, समझ में आ गया तो बहुत इजी है टॉपिक है, ठीक है। हमने आपको कहा कि ये कर्व है y is the function of x और इसका एरिया यहां से लेकर के यहां के बीच निकालिए, x is equal to a से लेकर के x is equal to b के बीच निकालिए। तो क्या बता सकते हैं कि ये फिगर का शेप कैसा है? अजीब टाइप का शेप लग रहा है, ठीक है। एक मिनट, तो देखिए हमको इसका एरिया निकालना है, दिखाई पड़ रहा है ये क्या कैसा शेप है, ठीक है। अगर मैं, अगर मैं, अगर मैं एक बहुत छोटी सी स्ट्रिप इसमें डाल दूं, बहुत छोटी सी स्ट्रिप, ठीक है, ऐसी थोड़ा बड़ी डाल देता हूं, तो ये कैसा शेप है? रेक्टेंगल नहीं है क्योंकि अभी भी ऊपर थोड़ा सा गड़बड़ है ना, ऐसे। अच्छा और छोटा इसको कर दूं, इसको बहुत छोटा कर दूं, तो बहुत छोटा, ये चेंज ही ना हो, तो ये कैसा बनेगा? रेक्टेंगल बन गया। इसका एरिया क्या होगा? लेंथ इंटू ब्रेथ, यानी y into D x, तो ये रेक्टेंगल एरिया निकल आएगा। अच्छा थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे तो ये चीज़ चेंज हो जाएगी ना, नहीं समझे। फिर एक पत्ती की स्ट्रिप डाल दें, फिर एक रेक्टेंगल, फिर एक रेक्टेंगल, बहुत सारे रेक्टेंगल बना दें और इन सबको उठा के ऐड कर दें, इसका एरिया निकल आएगा। लेकिन करें कैसे, प्रैक्टिकली कैसे करें इसको, इंटीग्रेट नहीं करना है आपको, ज़रा समझिएगा सावधान। हमने क्या किया, ध्यान समझिएगा, यहां से यहां तक इसकी रेंज कितनी है, बी माइनस ए, और इसके हमने एन टुकड़े किए, एन टुकड़े किए, तो हर एक टुकड़े की विड्थ हो जाएगी ना ये, भाई बी माइनस ए इसकी पूरी रेंज है और इसके एन टुकड़े कर दिए, तो एक टुकड़े की रेंज कितनी आ गई, एच, ठीक है। यानी कि एन एच की वैल्यू क्या आई जाएगी, N H is equal to B minus A, और एन जो टुकड़े किए हैं ना वो इनफाइनाइट टुकड़े किए हैं। क्या किए हैं? इनफाइनाइट टुकड़े किए हैं, मतलब इतने पतले टुकड़े किए हैं कि ये बिल्कुल रेक्टेंगल शेप में ही आ जाए, ये ऊपर थोड़ा बहुत ये निकले ना, ठीक है। यानी कि आपने यहाँ लिमिट जो लगाई है वो एन टेन टू कितनी निकाल लगाई है? इन्फिनिटी। तो एच कितना हो जाएगा? अगर एन इन्फिनिटी है तो एच कितना है? इन्फिनिटी वो भी हो जाएगा। अगर एन को इन्फिनाइट करो एच, एच इन्फिनिटी आएगा, यही मैथमेटिक्स लगाए हो। कितनी आएगी वैल्यू? जीरो हो जाएगी, चौड़ाई बिल्कुल जीरो हो जाएगी। मतलब लिमिट यहाँ लगाई जाएगी एच टेंस टू, ये दो लिमिट आएंगी, ठीक है। अब देखो कैसे इसको लगाना है, देखो ध्यान से। हमने इस चौड़ाई को क्या माना है? इस चौड़ाई को माना है हमने एच, ठीक है। सावधान, ये ए है ना, ये एक्स की वैल्यू क्या है? ए। तो अगर एक्स को ए रखेंगे तो वाई कितना आएगा? F A. X को ए रखें वाई कितना आएगा? F A. यानी कि ये एफ ए हो गया, ठीक है। और स्ट्रिप जो आपने लिखी, भाई जो आप स्ट्रिप डालते हैं ये वो डालते हैं मान के चलते हैं कि ये चौड़ाई चेंज नहीं हो रही है, तो इसकी चौड़ाई कितनी है? एच। तो एफ ए इंटू एच कर दें तो ये वाली जो स्ट्रिप है इसकी एरिया निकल आएगा। समझ में बात आई नहीं आई है, ठीक है। अब आपने क्या किया है, एच मल्टीप्लाई कर दिया ना, अब अगली वाली स्ट्रिप मिल गई ना, तो अगली वाली स्ट्रिप जब मिलेगी, थोड़ा दूर बना रहे हैं, अगली वाली स्ट्रिप बनेगी तो ए प्लस एच हो जाएगा ना, यानी यहां से यहां तक पहुंचने में कितना, ये वैल्यू कितनी हो गई? ए प्लस एच। तो यहां पर इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी? F A plus H, F A plus H, और चौड़ाई स्ट्रिप कितनी है ये पतली वाली, इंटू एच, इसकी एरिया निकल आई। दूसरा एक और स्ट्रिप, इसके बाद जब ए प्लस एच और आगे एच बढ़े तो क्या मिल गया आपको? ए प्लस टू एच। तो वहां पर इसकी वैल्यू क्या कहलाएगी? F A plus two H into H. मिला ही एरिया, मिला ही ना एरिया। सभी एरिया को हम क्या कर रहे हैं, प्लस करते जा रहे हैं ना, ठीक है। लास्ट में कौन मिला? लास्ट में कितने आपने टुकड़े किए हैं? एन तो लास्ट वाला है ना ये, इसके पहले एन माइनस वन आएगा ना, तो आएगा F A plus N minus one H into H. ये पूरी एरिया मिल गई आपको? नहीं मिल गई। और यहाँ पर लिमिट क्या है? एच टेंड्स टू जीरो, ऐसा बुक में लिखा है, लेकिन आप साथ ही साथ लिखोगे N tends to infinity. H common ले लें हम, सब में एच आ रहा है ना, तो आ गया लिमिट, ये एरिया मिल रही ना आपको, Limit h tends to zero, n tend to infinity, h बाहर लिख दिया, ये आ गया F A plus F A plus H plus so on, last में आएगा F A plus N minus one H. जो भी इसकी वैल्यू आएगी वही आपका एरिया होगा। समझ में आई बात नहीं आई? ये कंसेप्ट समझ में आया, ये कैसे लिखा जा रहा है ये, ठीक। ये नोट करें, फिर एक क्वेश्चन बताते समझ में आ जाएगा। नोट करिए इसको। अब देखिए 7.8 का पहला क्वेश्चन देखिए। पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है, उसमें लिख के आता है, उसमें लिखा है evaluate the following definiteintegral as a limit of sums लिखा हुआ है, ठीक है। ये कह रहे हैं कि integrate of integration of a to b x d x. तो एक्चुअली यहाँ पे एफ एक्स क्या है, एक्स है ना, लिमिट क्या है ए से बी, इसकी रेंज क्या है बी माइनस ए, उसके एन टुकड़े किए आपने, जब भाई जैसे बी माइनस ए उसके 100 टुकड़े करने हैं तो 100 से भाग कर दो, तो हर एक टुकड़े की चौड़ाई मिल जाएगी। हमने एन से डिवाइड कर दिया तो जो चौड़ाई मिली वो क्या है एच, तो एन एच को क्या लिखेंगे बी माइनस ए, और लिमिट क्या यूज करेंगे कि भाई जो हमने टुकड़े किए हैं ना एन, वो कितने किए हैं इन्फिनिटी, और एच यहाँ पर क्या है जीरो। भाई जब इन्फिनिटी टुकड़े करोगे तो हर एक टुकड़े की चौड़ाई कितनी होगी, ठीक है, ठीक है, ज़रा समझिएगा। यहाँ पर एफ एक्स इतना है तो हमने इसका वैल्यू निकालनी है। अब इसको आई लिखो चाहे एरिया लिखो, आई लिख दो, इसकी वैल्यू किसके इक्वल होगी आई बराबर, या एरिया लिखो, जो भी लिखना हो। क्या फॉर्मूला हमने बताया, हमने बताया एच बाहर लिख दो, ठीक है। फिर क्या बताया गया एफ ए प्लस प्लस समझ लीजिएगा, F A plus H plus F A plus two H. आपने जीरो एच से स्टार्ट किया है ना, आपने पहला स्टेप क्या लिखा जीरो एच, और टुकड़े किए एन आपने, तो लास्ट वाला क्या होगा एन माइनस वन अपने आप आ जाएगा, और प्लस सो वन और plus F A plus N minus one H. यहां तक बात पकड़ में आई, बस एक एक स्टेप पकड़ते जाओ, इट इज वेरी इजी, ठीक है। देखिए लिमिट यहाँ क्या लिखेंगे, लिमिट बुक में लिखी है एच टेंस टू जीरो, लेकिन चूंकि यहाँ पर अभी एन का दीदार हो रहा है तो एन की भी लिमिट लिख दो साथ में, एन टेंड टू दोनों को लिखेंगे, जब जो गायब हो जाए उसको हटा देना, ठीक है। तो लिमिट देखिए, limit h tends to zero n tends to infinity h. देखो एफ एक्स की वैल्यू क्या है, एक्स है ना, तो एफ ए की वैल्यू क्या होगी ए, यानी पहला स्टेप क्या आएगा ए प्लस, दूसरा स्टेप क्या आएगा ए प्लस एच, ब्रैकेट लगा दे जाओ, तीसरा स्टेप क्या आएगा ए प्लस टू एच, लास्ट में क्या आएगा a plus N minus one H. अब वो बाई चांस की बात है, इसकी डिग्री 1 है, अगर यहाँ स्क्वायर लगा होता है तो सब में स्क्वायर लगाते हैं आप, ठीक है। अब देखो ध्यान से, अभी हम लिमिट की बात नहीं करेंगे, लिमिट अभी ऐसे लिखी रहेगी।
एच। देखो a plus a plus a कितनी बार आ रहा है, एन बार आ रहा है ना, तो क्या आएगा एन ए प्लस, यहाँ से एच कॉमन ले लो तो यहाँ क्या आएगा one plus two plus three, last में क्या आएगा एन माइनस वन, यही आएगा ना। पहुँचिए यहाँ तक, तो बड़ा बड़ा लिखते हैं ना तो जगह ज़्यादा चाहिए। अब देखिए अभी हम कुछ नहीं करेंगे क्योंकि लिमिट अभी हम नहीं रख सकते। आप कहोगे क्यों एच को रख दो जीरो, सड़ाक से पूरा स्टेप क्या हो जाएगा, ले <laughs> एच अभी नहीं रख सकते ना, ये लिमिट है, ये लिमिट माने औकात, तो भले उसकी औकात जीरो है लेकिन उसको हम ये नहीं शो करेंगे तुम्हारी औकात जीरो है। देखो एच रखा रहने दो, एन ए लिखा रहने दो, बाद में इसको ये क्या दिखा हुआ है one plus two plus three up to n अगर प्लस होता है तो उसको क्या लिखते हैं मैथमेटिक्स में, सिग्मा एन, याद है ना। और सिग्मा एन की वैल्यू क्या है, n n plus one by two, पढ़ा है ना आपने। ये टर्म्स कहाँ तक होनी चाहिए, एन तक, और यहाँ टर्म्स कहाँ तक हैं, तो एन माइनस वन एन की जगह कर दो तो यहाँ आएगा एन माइनस वन और यहाँ आएगा एन बाई टू, यानी इसको क्या ले सकते हैं एच, एच कहाँ से आ गया ये, अच्छा एच उसके अंदर आया हुआ था ना, सॉरी, तो आएगा n n minus one by two. अब देखो ध्यान से लिमिट कैसे ऑपरेट करेंगे। लिमिट में सबसे पहले चूंकि एच की औकात कैसी है जीरो, उसको भी दिखाना नहीं चाहते कि तुम जीरो हो, और एन की औकात कैसी है, और उससे भी कहते हैं औकात में रहिए ज़्यादा नहीं, तो हम कोशिश करेंगे क्या लाने की, एन एच, एन एच की वैल्यू क्या हो जाएगी बी माइनस ए। फिर, फिर जहां पर इन्फिनिटी लिमिट होती है वहां क्या करते हैं, जिसकी लिमिट इन्फिनिटी होती है उसको अपान में लाने की कोशिश करेंगे, क्योंकि यहां जब लिमिट रखेंगे वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। तो देखो ध्यान से, limit h tends to zero n tend to infinity, h अंदर ले जाओ तो ये एन एच इंटू ए हो जाएगा, प्लस देखो ये एच अंदर गया, यहां पर क्या हो गया एच स्क्वायर, यहां पर एन है ना, लिमिट ऑपरेट करनी है आपको, वन अपान एन चाहिए, तो यहां से आप क्या कॉमन लेंगे, एन, इन्फिनिटी में कॉमन लेते हैं ना, तो जब एन कॉमन लोगे तो बाहर क्या हो जाएगा एन स्क्वायर, अंदर क्या बचेगा one upon n upon two, कोई दिक्कत। अब लिमिट ऑपरेट करो, एन एच को क्या लिखोगे, लिमिट नहीं रखेंगे यहाँ पर, एन एच की वैल्यू बी माइनस ए, ये क्या है बी माइनस ए का होल स्क्वायर, तो ये हो जाएगा, अब लिमिट नहीं रख रहे हैं, ये हो गया बी माइनस ए Into A plus B minus A का होल स्क्वायर बाई टू। यहाँ देखिए वन है माइनस वन अपान इन्फिनिटी क्या हो जाएगा, जीरो। तो ये पूरी वैल्यू कितनी आएगी, वन आएगी। बस हो गया आंसर। अब क्या करें आप, इसका होल स्क्वायर खोल दीजिए, टू ले ले एलसीएम ले लो, तो वन बाई टू बाहर आ जाएगा। देखो यहाँ टू है, ब्रैकेट खोलो, ये क्या आएगा, A B minus A square plus, इसको खोलो, B square plus A square minus two A B, bracket खोल दीजिए उठा करके, one by two, two A B minus two A square plus B square plus A square minus two A B, two A B two A B cut गया, ये क्या आ गया, B square minus A square by two आएगा, यानी ये वैल्यू आ गई B square minus A square by. अच्छा, अगर मैं इसको इंटीग्रेट करता एक्स को, तो एक्स का इंटीग्रल क्या होता है, एक्स स्क्वायर बाई टू, यही तो होता ना, और जब लिमिट रखते तो यही तो आंसर आता, नहीं आता भाई। एक्स का इंटीग्रल क्या होता, एक्स स्क्वायर बाई टू, और लिमिट क्या है, ए टू बी, रखो जरा, वन बाई टू बाहर, तो B square minus A square तो आता, यही आंसर आ गया। कर देंगे ना, करिए इसको, ये घिनापन यहाँ से हटा दीजिएगा जिससे ये बीच बीच में दिक्कत कर रहा है। ठीक है, ये तो सब समझाने के लिए बाद में आप रखेंगे कि ये सही है गलत है, कहाँ गलती हो रही है, चेक करने के लिए है। ठीक है, नोट करिए। देखिए थर्ड क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन आगे पीछे है तो इसमें अपना जो बचेंगे वो करिएगा आगे। क्या है integral, integral two to three x square d x, two to three x square d x, समझिएगा ध्यान से। यहां पर ए क्या है टू, बी क्या है थ्री, और एफ एक्स क्या है एक्स स्क्वायर, ठीक है। और b minus a upon n को आप क्या मानेंगे एच, यहां पर b क्या है three, three minus two upon n को क्या मानेंगे आप एच, तो एन एच को क्या मानेंगे आप, तो ये हम बाद में रखेंगे, ठीक है, अपनी जानकारी के लिए हम, ये फेयर वर्क है, अपनी मतलब ये नहीं कि अपनी जानकारी के लिए बाद में रब कर दो उठा करके। अब देखो आई बराबर किसके इक्वल लिखेंगे, आई बोले तो ये हम लिख रहे हैं, है ना, किसके इक्वल लिखेंगे, क्या फॉर्मूला हमने बताया, हमने कहा F A plus F A plus H plus F A plus two H plus F A plus N minus one H, ये तो आएगा, ब्रैकेट क्लोज, बाहर में एच, लिमिट क्या लिखेंगे, limit n tends to infinity h tends to zero, दोनों को लिख दीजिएगा। अब आप कहें अगर एक हम लिख दें तो कोई दिक्कत नहीं, कोई दिक्कत नहीं, दोनों में एक लिख सकते हैं, लेकिन चूंकि दोनों वहां पर दिख रहे हैं इसलिए हमने दोनों को लिखी लिमिट। देखो ध्यान से, limit H tends to G, N tends to infinity, H tends to zero H. देखो ध्यान से, सावधान, ए यहाँ पर क्या है, टू है ना, तो इसको क्या लिखेंगे, F two plus F two plus H plus F two plus two H plus so on plus F two plus N minus one H. F x की वैल्यू एक्स स्क्वायर है ना, तो सबकी जगह इसका स्क्वायर लिखेंगे। लिखो, केवल लिमिट लिख दें, नीचे लिख दीजिएगा अपने आप, ठीक है, ये लिख दिए दोनों को। यहाँ क्या लिखेंगे, टू स्क्वायर, सही कहा ना, यहाँ पर टू प्लस एच का होल स्क्वायर, यहाँ टू प्लस टू एच का होल स्क्वायर, और लास्ट में two plus N minus one H का होल स्क्वायर। अब देखिए इस होल स्क्वायर को मैं नहीं खोलने वाला हूँ कि इसका भी होल स्क्वायर खोलो, इसका भी खोलो, इसका भी खोलो, नहीं, थोड़ी सी आइडिया लगेगी। ये नोट करिए पहले। देखिए जब इसको खोलेंगे, ध्यान से देखिएगा, यहाँ टू स्क्वायर आएगा, इधर देखो भाई साहब, यहाँ टू स्क्वायर आएगा, यहाँ टू स्क्वायर आएगा, यहाँ भी two square, A plus B whole square है ना, तो टू स्क्वायर कितनी बार आएगा, यानी हम इसको एन इंटू टू स्क्वायर ले सकते हैं, प्लस यहाँ पे वन एच का स्क्वायर आएगा, वन एच का स्क्वायर, यहाँ टू एच का स्क्वायर आएगा, फिर थ्री एच का स्क्वायर आएगा, फिर एन माइनस वन एच का होल स्क्वायर आएगा। कॉमन क्या हो जाएगा, एच स्क्वायर। यहाँ से क्या बचेगा, वन स्क्वायर, यहाँ क्या बचेगा, टू स्क्वायर, इसके बाद क्या बचेगा, लास्ट में क्या बचेगा, एन माइनस वन का, पकड़ में बात आई, प्लस यहाँ देखिए टू ए बी आएगा, तो देखिए क्या लिखा है, two into two into H, क्यों टू ए बी होगा ना, यहाँ क्या आएगा, two into two into two H, आगे क्या आएगा, two into two into three H, ठीक है। क्या कॉमन दिख रहा है, टू इंटू टू सब में कॉमन है, है ना, तो मैंने क्या किया, टू इंटू टू कॉमन ले लिया, यहाँ भी टू इंटू टू, यहाँ भी टू इंटू टू, यहाँ भी टू इंटू टू, यहाँ वन एच, यहाँ टू एच, यहाँ थ्री एच, तो हमने एच कॉमन ले लिया, तो यहाँ क्या बचेगा, वन बचेगा, यहाँ क्या बचेगा, टू बचेगा, यहाँ क्या बचेगा, थ्री बचेगा, और लास्ट में क्या बचेगा, two into two into N minus one, तो ये एन माइनस वन बचेगा। अब इतना डायरेक्ट आप करेंगे, ठीक है। अभी होल स्क्वायर खोलोगे तो कितनी जगह लेगा, है ना, इसका होल स्क्वायर फिर इसका होल स्क्वायर बहुत ज़्यादा हो जाएगा ना, इसलिए होल स्क्वायर नहीं खोलेंगे।
आप कहेंगे अगर किसी बगल वाले ने खोल दिया होल स्क्वायर उससे नोट कर ले तो, और मान लिया होल स्क्वायर खोल दिया और गड़बड़ तो क्या करोगे, तो अपने दिमाग लगाओ, सावधान, लिमिट लिख लेंगे, लिमिट इसमें सावधान, ये फोर एन लिखा हुआ है, यहाँ देखिए एच स्क्वायर, देखो ये कभी देखा है आपने, कभी आपने देखा हो once upon a time there was kingdom of arithmetic progression, वहां पर आपने पढ़ा है कि one square plus two square up to n square का फॉर्मूला क्या था, n n plus one two n plus one by six. याद है कि नहीं याद है? नहीं याद है, नहीं याद है। यहाँ एन स्टेप थे ना, यहाँ एन जगह क्या लिखा है, तो अगर एन को एन माइनस वन लिखो तो यहाँ क्या आएगा, एन माइनस वन, यहाँ क्या आएगा, यहाँ क्या आएगा, टू एन माइनस वन आएगा ना, टू एन माइनस वन, यानी इसको क्या ले सकते हैं, n into n minus one into two n minus one by six. पकड़ में आया, समझ में आ रही बात नहीं आ रही है? क्यों शुक्ला जी? आगे देखो, प्लस यहाँ देखिए ये आपका फोर एच है, लिखा रहने दो, फोर एच इंटू, अभी अभी इसके पहले क्वेश्चन कर चुके हैं ना आप, n n minus one by two, ये तो निकाला था, n n minus one by two. अब देखो ध्यान से, पहले तो आपके पास यहाँ पर एन एच की वैल्यू क्या थी, वन, पहले तो हम कोशिश क्या करेंगे एन एच आ जाए, ठीक। एच की लिमिट क्या है, सॉरी एन की लिमिट क्या है, इन्फिनिटी, तो वन अपान एन लाने की कोशिश करेंगे। <coughs> अब इस एच को अंदर ले जाओ और लिमिट लिख दो, फिलहाल अब लिखे दे रहे हैं, h tends to zero, n tends to infinity. H अंदर ले जा रहे हैं, फोर एन एच हो गया, इधर देखिए यहाँ एच क्यूब आ जाएगा, इधर आएगा ना एच क्यूब, एच क्यूब। आप देखो यहाँ से एन, यहाँ से एन कॉमन, यहाँ से एन कॉमन, तो बाहर क्या हो जाएगा, एन क्यूब, यहाँ क्या बचेगा, one minus one upon n, two minus, देखिए ये एन क्यूब अपने आप आया है, हम एन क्यूब लाने के लिए नहीं कॉमन लिए थे। लिमिट का कंसेप्ट होता है अगर कहीं इन्फिनिटी लिमिट आ रही हो तो हम वन अपान एन कर दें तो उसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो, इसलिए किया करते हैं ना। और अपान में सिक्स प्लस, यहाँ पे देखिए यहाँ से क्या कॉमन है, एन, ये एच अंदर जा रहा है तो क्या हो गया, four h square n square one minus one upon n by two. अब लिमिट को डायरेक्ट ऑपरेट में करने जा रहा हूँ, एन एच की जगह क्या रखेंगे, वन, और एन को क्या रखेंगे, इन्फिनिटी। नोट करिए पहले इसको, अब जरा लिमिट ऑपरेट करने जा रहे हैं, लिमिट ये हटा देंगे। देखो फोर, एन एच की वैल्यू क्या है, वन हो जाएगा, प्लस ये एन एच का होल क्यूब है ना, और एन एच को वन ही रहेगा तो वन रहेगा, अपान सिक्स लिख दो। इस ब्रैकेट में देखो one minus one upon infinity बोले तो जीरो, यानी वन आएगा, और टू माइनस जीरो यानी कि टू आएगा, तो क्या आएगा इंटू टू प्लस फोर, ये एन एच का स्क्वायर है ना, तो वन अपान टू, और ये तो वन हो जाएगा। ठीक, अब कैलकुलेट कर लो कितना आएगा, टू थ्री ज़ार सिक्स, टू टू ज़ार ये, तो four plus one upon three plus two बोले तो चार दो छः, छः प्लस वन अपान थ्री, उन्नीस बटे तीन। ये आपका आंसर आ गया। अब ये आपका आंसर सही है, ये हो, हो गया ना। अब ये आपका आंसर सही है, उसके लिए क्या करेंगे, उसके लिए कुछ नहीं करना है, बगल वाले से पूछ लो। लेकिन आप इसका इंटीग्रल क्या होगा, एक्स क्यूब बाई थ्री। अगर इसका डायरेक्ट इंटीग्रल करेंगे तो क्या आएगा, x cube by three. Limit क्या है, टू टू थ्री, जी वन बाई थ्री अलग कर दो, पहले अपर लिमिट थ्री रखो, तीन त्रिकोण तो सत्ताईस, दो दूनी चार दूनी आठ, कितना आएगा, उन्नीस बटे तीन आएगा नहीं आएगा, सही है ना। बोले जब ये सही है तो <laughs> उसकी क्या जरूरत, ये भी क्या बताएं मैथमेटिशियन को, बढ़िया चीज़ तो है लिखी हुई थी, ये चीज़ वहीं से आई है ना, हमको थोड़ी मालूम था, वो तो हमसे उससे निकाला है। नोट करिए, देखिए इंटीग्रल है minus one to one e to power x d x. जब मैं स्टैंडर्ड फॉर्मेट से कंपेयर करूंगा तो ए की वैल्यू यहाँ क्या है, माइनस का वन, बी की वैल्यू यहाँ क्या है, प्लस का वन, एफ एक्स यहाँ पर क्या है, ई टू पावर एक्स। अच्छा, और एन एच यहाँ पर क्या होगा, b minus a upon n, बोले तो वन प्लस वन हो जाएगा ना अपान एन, मतलब टू अपान एन, और एन एच की वैल्यू क्या आएगी, टू। ठीक, जहाँ एन एच आएगा वहाँ टू लिखेंगे, और जहाँ पर जो भी आएगा सब हमको मालूम है। अब देखिए आपको इंटीग्रल निकालना है ना, फॉर्मूला क्या बताया गया था, एच, फॉर्मूला सब में लिखना है, F A plus F A plus H plus F A plus two H plus so on plus F A plus N minus one H bracket close. Limit हम लिख नहीं रहे हैं, h tends to zero n tend to infinity. ठीक है, लिमिट आप लिखेंगे सब में, ये नहीं सुना हम लिख नहीं रहे हैं, हम भी नहीं लिख रहे हैं, तो एग्जामिनर सब कहेगा हम नंबर नहीं दे रहे हैं, जाओ मांगो जाकर ए पी वाजपेयी से। एफ ए बोले तो यहाँ पर क्या है, एफ माइनस वन, ठीक, F minus one plus H plus F minus one plus two H plus so on plus F minus one plus N minus one H. कैसी कही, सब कहे रहो आप, सब बढ़िया कह रहा हूँ। लिमिट एच, देखो ध्यान से, एफ माइनस वन बोले तो e to power minus one, यहाँ रखेंगे ना वैल्यू, तो आएगा e to power minus one plus यहाँ क्या आएगा e to power minus one plus h plus e to power minus one plus two h plus last में क्या आएगा e to power minus one plus n minus one h. सावधान हो गए, सावधान जी। देखो limit h tends to zero लिख दो एक में एच इंटू, देखो ये ई टू पावर माइनस वन है, ये e to power minus one into e to power h, e to power minus one into e to power two h, e to power minus one into e to power इतना होगा ना। कॉमन क्या दिख रहा है आपको, कितनी बार कॉमन है? एक ही बार कॉमन है। कॉमन तो एक ही बार होता है ना, एन टाइम प्लस थोड़ी कर रहे हैं आप। तो e to power minus one common हो गया ना, यहाँ क्या बचेगा वन, यहाँ क्या बचेगा ई टू पावर एच प्लस यहाँ क्या बचेगा e to power two h up to यहाँ क्या बचेगा e to power n minus one h. ठीक है, पहुंचिए यहाँ तक। <clears throat> अब देखिए ध्यान से, लिमिट लिख रहा हूँ बाहर है h e to power minus one लिखा रहने दो। ये आपको कुछ दिख रहा है क्या? क्या है ये? जीपी है ना भाई। अगर मैं ई टू पावर एच को, अगर मैं यहाँ पर ई टू पावर एच को आर मान लेता, अगर मैं मान लूँ कि ई टू पावर एच यहाँ क्या लिखा है आर, तो ये एक्चुअली क्या लिखा है मैं मन में मान रहा हूँ, लेकिन लिखे one plus r plus r square plus r cube plus r to power n minus one, यही तो है ना। तो ये कौन सी सीरीज लिखी हुई है? जीपी है ना, जिसका पहला टर्म क्या है? अच्छा कितने नंबर ऑफ टर्म्स हैं? वेरी गुड, बस अच्छा गिनती गिनते हो। एन माइनस वन कहाँ से भाई साहब? जीरो एस से स्टार्ट हुआ है, जीरो एस से स्टार्ट हुई, ध्यान रखिएगा। ठीक है, एक में आपने एन माइनस वन देख लिया, सब में एन माइनस वन। एन है ना, इसका फर्स्ट टर्म क्या है? ए, कॉमन रेशियो क्या है? आर, तो इसका सम का फॉर्मूला क्या होगा? ए। अब देखो आर की वैल्यू डिपेंड करती है, सॉरी फॉर्मूला डिपेंड करता है, आर का फॉर्मूला एक तो था r to power n minus one upon r minus one, और एक था one minus r to power n upon one minus r था ना। इंटरमीडिएट लेवल में आपको ये नहीं बताया गया कि दो फॉर्मूले क्यों यूज़ किए गए। जब आप ग्रेजुएशन लेवल में जाएंगे तो वहाँ इन दोनों फॉर्मूले का मतलब समझ में आएगा। एक सीरीज में आर बढ़ रहा है, मतलब आर बढ़ रहा मतलब सीरीज फैलती जा रही है, उसको डाइवर्जेंट सीरीज कहते हैं। और एक में आर घट रहा है तो सीरीज घटती जा रही है, उसको कन्वर्जेंट कहते हैं, कन्वर्ज हो रही है एक पॉइंट पे जाकर के, ठीक है, इसलिए वो दो फॉर्मूले यूज किए गए। देखो यहाँ जो ई है ना, अगर मैं एच को वन मान लूँ तो ई की वैल्यू टू पॉइंट समथिंग होती है। क्या होती है? टू पॉइंट समथिंग होती है। तो टू पॉइंट समथिंग है तो मतलब वन से बड़ी है। तो फॉर्मूला कौन सा लगाएंगे हम? ये लगाएंगे, ठीक है।
अब आप कहें उल्टा लगा दे तो कोई इतना माइन्यूटली ऑब्जर्व करेगा नहीं, लेकिन आप ऐसा ना लगाइए। देखो एच, ये वन अपान ई लिख दें चलेगा, यहाँ क्या हो जाएगा ए, ए बोले तो one, R to power N minus one upon R minus one. समझ में बात नहीं आई। अब आर का मान हम रख रहे हैं, देखिए लिमिट यहाँ लिखा रहने दीजिएगा, लिमिट क्या है आप जानते हैं, लिमिट एच अपान ई, देखिए आर बोले तो e to power N H हो जाएगा, minus one upon e to power H minus one, ठीक है। अब देखो एन एच की जगह क्या रखेंगे आप, टू रखेंगे ना, तो ये हो जाएगा लिमिट, अभी लिमिट ना रखिएगा, H upon E, E to power two minus one upon E to power H minus one. देखिए एन गायब हो गया, तो यहाँ पर लिमिट क्या रख दें, एच टेंस टू जीरो। अभी एच को जीरो रख सकते हैं आप, नहीं रख सकते, जीरो पॉइंट जीरो आ जाएगा, ठीक है। तो जरा आप लिमिट पे चलते हैं, नोट कर लिया इसको, ऊपर अप कर रहे हैं हम, ये अब रब किए दे रहे हैं सब। Once upon a time there was a chapter of limit in class eleventh. वहां पर था अगर e to power x minus one upon x limit x tends to zero, ये क्या होता है वन, या उल्टा भी लिख सकते हैं x upon e to power x minus one limit x tends to zero क्या होता है वन। यानी यहां पर देखिए limit h tends to zero, ये जो एच है ना इसके नीचे क्या लिख दूं, e to power h minus one, यानी इसको लिखेंगे h upon e to power h minus one into e square minus one upon e, ये वैल्यू क्या हो जाएगी वन के बराबर। तो ये आपका e to power two minus one upon e answer आ जाएगा, यही आपका आंसर हो गया, ठीक है। अच्छा देखिए अगर अलग अलग करोगे तो ई स्क्वायर अपान ई हो जाएगा e plus minus one upon e हो जाएगा ई इनवर्स हो जाएगा, ये आपका आंसर हुआ। सही है आंसर कैसे मानेंगे, ई टू पावर एक्स का इंटीग्रल क्या होता है, ई टू पावर एक्स होता है, और अगर लिमिट यहाँ रखोगे माइनस वन से वन तो e to power one minus e to power, यही आएगा नहीं आएगा। तो आप चेक भी कर सकते हैं कि your calculation is right और रॉन्ग। समझ में आई बात? तो ये क्वेश्चन है, आगे और देखिएगा। सभी बच्चों को मेरा नमस्कार। अब आप सोच रहे होंगे वीडियो के बीच में नमस्कार कहाँ से आ गया। एक्चुअली मैं जो दो तीन क्वेश्चंस हमने बताए हैं वो, वो क्लास के दौरान जो क्लास हम पढ़ा रहे थे उसमें हमने डिस्कस किए थे, कुछ बच्चे थे तो हमने कहा उसको भी अपलोड कर देते हैं साथ में। तो ये क्वेश्चन नंबर टू है, हमने वन, थ्री और फाइव इसके पहले अपलोड डाले हुए हैं, यहाँ आप ये एक्सप्लेन कर रहे हैं। जैसे दूसरा क्वेश्चन क्या कह रहा है कि zero to five x plus one d x को integral as a limit of sum से इसको सॉल्व करना है, ठीक है।
क्या यहाँ पर देख रहे हैं, सिस्टम तो वही पुराना वाला है। ए यहाँ पर क्या है, जीरो यहाँ पर है, बी यहाँ पर क्या है, फाइव यहाँ पर है, और x प्लस वन को हम क्या मानेंगे, एफ एक्स। उल्टा लिख रहे हैं, नहीं उल्टा लिखो चाहे सीधा लिखो कोई मतलब नहीं, लेकिन फिर भी थोड़ा देखने में बड़ा ऑकवर्ड लगता है, इसलिए एफ एक्स को हमने क्या माना है, एक्स प्लस वन, ठीक है। अब देखो यहाँ पर फिर हमने क्या बताया था कि भाई b माइनस ए अपान एन को हम एच माना, यानी कि फाइव माइनस जीरो अपान एन को हमने एच माना, तो जहाँ पर एन एच आएगा वहाँ पर हम फाइव लिखेंगे, है ना। ये कंसेप्ट हम यूज़ करेंगे, ये वैल्यूज हम यूज़ करेंगे, ठीक है। Limit n tends to infinity है और एच टेंड्स टू ज़ीरो है, तो हमको आई निकालना है। Integral as a limit of sum का मेथड था। आई का फॉर्मूला क्या बताया गया था, limit h tends to zero. देखिए कहीं कहीं पर बुक में लिखा h tends to zero only, ठीक है, कहीं कहीं पर लिखा n tends to infinity only. आप दोनों लिखिए एक साथ, क्यों? क्योंकि हमारे फार्मूले में अभी एच भी आने वाला है और एन भी आने वाला है, ठीक है। फार्मूला क्या था, एच, क्या फार्मूला था, एफ ए, यानी एफ जीरो, चाहे फार्मूला लिख दो F A plus F A plus H plus F A plus two H plus F A plus N minus one H, ये रख दिया हमने उठा करके, है ना। मेथड हम बता चुके हैं इसके पहले कि क्या कंसेप्ट है इसका। अब हम लिमिट लिखेंगे केवल, ये बार बार नहीं लिख रहे हैं ना, आप लिख लीजिएगा। लेकिन देखिए एफ ए बोले तो F zero plus F zero plus H plus F zero plus two H plus so on plus F zero plus N minus one H, यानी एक्स की जगह आपको रखना है जीरो, फिर आपको जीरो प्लस एच बोले तो ओनली एच, जीरो रखिए चाहे ना रखिए, क्या फर्क पड़ता है। तो ये आएगा लिमिट, लिमिट नीचे लिख लीजिएगा क्या लिमिट हम मान रहे हैं। देखो जब आप एफ एक्स को जीरो करोगे यहाँ पर तो क्या आएगा, वन आएगा ना, वन लिख दीजिए, ब्रैकेट बंद कर दो, प्लस। अब आप कहीं ब्रैकेट क्यों बंद कर रहे हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता, बंद इसलिए कर रहे हैं कि आप आइडिया रहे कि कितने स्टेप लिख रहे हैं। जब यहाँ पर एच रखोगे तो क्या बन जाएगा, एच प्लस वन, जब टू एच करोगे तो क्या आएगा, two H plus one plus last में क्या आएगा, n minus one H plus one, ding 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 ding, bracket बंद, ठीक। अब जरा थोड़ा दिमाग लगाते हैं, limit h tends to zero, n tends to infinity, h into, देखो वन यहाँ लिखा है, प्लस वन यहाँ लिखा है, प्लस वन यहाँ लिखा है, प्लस वन यहाँ लिखा है। वन कितनी बार ऐड हुआ है, एन टाइम्स, तो this will come n plus. देखो यहाँ एच है, यहाँ टू एच है, आगे थ्री एच रहा होगा, लास्ट में एन माइनस वन एच है, तो हमने एच कॉमन ले लिया, तो यहाँ हो गया one plus two plus three plus so on plus n minus one, ठीक है। <clears throat> अब देखिए ध्यान से, अभी हम लिमिट रख नहीं सकते क्योंकि लिमिट चाहे जो हो, लिमिट का कंसेप्ट आपने इलेवेंथ में पढ़ा है कि लिमिट इनफाइनाइट नहीं हो सकती है, क्योंकि आग-, अभी हमने एन का अगर लिमिट रखा ना तो यहाँ इन्फिनिटी आ जाएगा, इसलिए अभी हम लिमिट को ऑपरेट नहीं कर सकते। देखिए क्या करेंगे, हम केवल लिमिट लिखे दे रहे हैं यहाँ पर, एच ये होगा एन प्लस, इसको पहचानते हैं आप, वैसे तो अर्थमेटिक प्रोग्रेशन है, लेकिन अगर आपको याद हो इसके पहले वाले क्वेश्चन बताया था हमने कि अगर one plus two plus three up to n plus करते हैं तो ये n n plus one by two आता है। ये एपी अर्थमेटिक प्रोग्रेशन से आपने पढ़ा है इसका ना। तो यहाँ पर एन की जगह क्या आया है, एन माइनस वन, तो अगर एन जगह एन माइनस वन लिखोगे तो आएगा n minus one, n minus one plus one, यानी यहाँ क्या बनेगा n minus one into n by two. ये एन है, ध्यान रखिए, थोड़ा राइटिंग गंदी हमारी है, अभी भी लिमिट को ऑपरेट नहीं कर सकते, ठीक है। हमने बताया भी था, आपने लिमिट पढ़ी भी होगी कि जब लिमिट इन्फिनिटी होती है तो हम कोशिश करते हैं कि वहाँ वन अपान एन ले आवें, तो इस ब्रैकेट से एन कॉमन ले लीजिएगा और इस ब्रैकेट को खोल दीजिएगा, ठीक है। इसको रब कर रहे हैं जरा, नोट कर लिया होगा आपने। देखिए तो देखिए ये है limit h tends to zero, n tends to infinity. देखो एच अंदर गया, ये बन गया एन एच। देखो ध्यान से, ये एच स्क्वायर हो जाएगा, अच्छी बात है। यहां पर एन लिखा हुआ है, इस ब्रैकेट से एन निकालोगे तो ये बन जाएगा एन स्क्वायर, बाहर एन स्क्वायर, अंदर बचेगा one minus one upon n by two. Limit operate कर दीजिए। देखो ध्यान से, एन एच जहां लिखा है वहां क्या लिखोगे, फाइव। एन एच को क्या लिखेंगे, फाइव, और जहां एन है वहां इन्फिनिटी, तो वन अपॉन इन्फिनिटी क्या हो जाएगा, जीरो। तो ये आपने लिखा फाइव, ये हो गया फाइव, ये एन एच का स्क्वायर है तो ये हो गया फाइव स्क्वायर, और ये आपका जीरो, तो one minus zero one by two, तो फाइव प्लस पच्चीस बटे दो तो आएगा दस, पैंतीस बटे दो आएगा। अब आप कहेंगे आंसर सही है गलत है, चेक कैसे करें? देखो इसको इंटीग्रेट करो, x का इंटीग्रल क्या होगा, एक्स स्क्वायर बाई टू, और वन का इंटीग्रल होगा x, लिमिट रखो जीरो से फाइव, जब फाइव करोगे तो आएगा पच्चीस बटे दो प्लस पाँच, एलसीएम लोगे यही लिखा हुआ है, ठीक है। तो ये चेक करने के लिए है कि my answer is right और रॉन्ग, तो this way you will solve it. Okay, देखिए यहाँ पर एफ एक्स क्या है, ये चौथा क्वेश्चन है, एक्स स्क्वायर माइनस एक्स है ना, और एच को आपने क्या माना है, b minus a upon n, यानी कि four minus one upon n यानी थ्री अपान एन, तो एन एच को हम क्या लिखेंगे, थ्री। जब लिखेंगे तब लिखेंगे, अभी फिलहाल फार्मूला लिखते हैं। देखिए आई बराबर क्या फार्मूला बताया गया था, limit h tends to zero n tends to infinity h. Formula क्या था, एफ ए, एफ ए बोले तो F one plus F one plus h plus F one plus two h plus कहाँ तक जाएंगे, F one plus n minus one h तक जाएंगे, ठीक है। अब देखिए ध्यान से समझिएगा, चूंकि फंक्शन दो उसमें पार्ट में है, या तो इसको अलग-अलग इंटीग्रेट करें, मतलब limit of sum निकालें और दोनों को हम कैलकुलेट करें तो लेंदी पड़ेगा। हम लिखेंगे एक ही साथ, थोड़ा लंबा हो जाएगा, लेंदी लंबा एक ही बात होती है, लेकिन अब कहने में आसान लगता है। लिमिट ये नीचे वाली चीज़ लिख दीजिएगा, एच बहुत बड़ा सा ब्रैकेट, पहले एक्स को वन लिखिए तो ये क्या बन जाएगा, वन स्क्वायर माइनस वन, ठीक है, प्लस वन प्लस एच लिखिए तो आएगा वन प्लस एच का whole square minus one plus h, ये ब्रैकेट बंद, plus one plus two h लिखिए तो आएगा वन प्लस टू एच का whole square minus one plus two h, bracket बंद, plus one plus n minus one, one h लिखिए तो आएगा one plus n minus one h का whole square minus one plus n minus one h. अब ब्रैकेट बड़े में बंद करना पड़ेगा और फिलहाल इस वाले के लिए एक बड़ा सा और बनाना पड़ेगा, मजबूरी है। समझ में बात आ गई होगी? हाँ आई गई है। लिमिट यहाँ पर ये नीचे वाली चीज़ नोट कर लीजिएगा, एच, सावधान, देखो one square one plus h का whole square one plus two h का होल स्क्वायर, ये एक ब्रैकेट में कर दीजिए अपनी कन्वीनियंस के लिए। तो one square plus one plus h का whole square plus one plus two h का होल स्क्वायर, और लास्ट में क्या आएगा, one plus n minus one h का होल स्क्वायर। ये पहले वाला पार्ट है, ये ब्रैकेट हम जानबूझ के ऐसे बंद कर रहे हैं, ये बड़ा सा और बड़ा कर दूं, मजबूरी है। अब ये माइनस, ये माइनस लगा दिया, ये क्या लिखेंगे, ये वाला वन प्लस माइनस बाहर लगा हुआ है, ध्यान रखिएगा। दूसरे में one plus h, one plus h, minus common ले लिया है इसलिए अंदर पॉजिटिव साइन रहेगा, plus one plus two h plus last में क्या आएगा, one plus n minus one h, bracket बंद, एक ये ब्रैकेट बंद, एक बड़ा सा ब्रैकेट बंद, ठीक है। यहाँ तक पहुँचिए पहले, हम इसको अलग नहीं कर रहे हैं। चलिए इसी में कैलकुलेट कर लें, थोड़ा लेंदी ज़्यादा दिख रहा है आपको, तो इसको कैलकुलेट कर लेते हैं ना। लिमिट एच इंटू, सावधान, देखो वन माइनस वन तो जीरो हो जाएगा, है ना। यहाँ देखिए, तो इसको खोलेंगे, सावधान, वन माइनस, जब इसको खोलेंगे डायरेक्ट कर रहा हूँ मैं, one square, one square minus का कट गया, एच स्क्वायर अकेला आएगा, एच स्क्वायर हो जाएगा, और प्लस का टू एच आएगा और माइनस का एच चलेगा, चलेगा, प्लस इसको खोलो, वन स्क्वायर करोगे और माइनस का वन करोगे कट जाएगा, ठीक। फिर बी स्क्वायर करोगे तो फोर एच स्क्वायर आ जाएगा, फोर एच स्क्वायर, ठीक है, और प्लस का क्या आएगा, फोर एच और माइनस का टू एच, तो माइनस का टू एच बचेगा, चलेगा, चलेगा, प्लस एक और स्टेप बढ़ा देते हैं यहाँ पर, यहाँ पर एक स्टेप और बढ़ा दो, वन प्लस थ्री एच का whole square minus one plus three H, एक और स्टेप बढ़ा दो, थोड़ा सा एक एक जैसे समरूपता आ जाएगी। देखो वन स्क्वायर करोगे इस वन से कट जाएगा, ठीक है, एक नाइन एच का स्क्वायर आएगा प्लस नाइन एच का स्क्वायर आएगा प्लस, और ये देखिए प्लस का टू इंटू थ्री एच आएगा और माइनस का वन इंटू थ्री एच आएगा, तो माइनस का थ्री एच, एक मिनट, प्लस का टू एच माइनस का एच, ठीक है, यहाँ प्लस का फोर एच आएगा माइनस का टू एच, तो प्लस का टू एच बचेगा, यहाँ प्लस का कितना आएगा, सिक्स एच आएगा माइनस का थ्री एच, तो प्लस का थ्री एच बचेगा, plus so on, plus last देखिए जब इसका स्क्वायर खोलोगे ये डेड डेड ऐसे बीच में, ठीक है, वन स्क्वायर माइनस वन से कट जाएगा, यहाँ पर आएगा एन माइनस वन का होल स्क्वायर एच स्क्वायर, और देखिए यहाँ बचेगा प्लस का two H N minus one और माइनस का एच एन माइनस वन, ठीक है, ठीक है, जानबूझ के हमने अलग अलग नहीं किया, ऐसे ही कर दिया, वो, वो लेंदी पड़ जाता। अब देखो ध्यान से, इसको मैं रब कर रहा हूँ, कैलकुलेशन देख लीजिएगा कहीं गड़बड़ सड़बड़ ना हो, होगा नहीं वैसे, ठीक है, गलत भी हो सकता है। देखो ध्यान से <clears throat> लिमिट, इसके नीचे वाला पार्ट लिख दीजिएगा एच इंटू, देखो यहाँ पर एच स्क्वायर है plus two H minus H, H हो गया, प्लस यहाँ देखिए फोर एच का स्क्वायर है मतलब टू स्क्वायर एच स्क्वायर। देखिए तो ये आपका एच स्क्वायर, ये ब्रैकेट जो पिछले वाले ब्रैकेट से हमने इसको नोट कर लिया, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे एच स्क्वायर है, यहाँ टू स्क्वायर एच स्क्वायर है, यहाँ थ्री स्क्वायर एच स्क्वायर है। अगर हम सब में से एच स्क्वायर कॉमन ले लें, इस सबसे सब में से हम एच स्क्वायर कॉमन ले लें, तो यहाँ क्या बचेगा, यहाँ वन स्क्वायर बचेगा, यहाँ टू स्क्वायर बचेगा, यहाँ थ्री स्क्वायर बचेगा, <clears throat> लास्ट में क्या बचेगा, एन माइनस वन का स्क्वायर बचेगा, ठीक है। प्लस यहाँ से एच कॉमन ले लो, एच यहाँ लिखे दे दें, एच कॉमन ले लो, यहाँ वन बचेगा, यहाँ टू बचेगा, यहाँ थ्री बचेगा और यहाँ एन माइनस वन बचेगा। अब जरा देखिए, इसके पहले भी इस, कुछ इस कंसेप्ट को आप कर चुके हैं इसके पहले क्वेश्चन में, और इसको भी कर चुके हैं। तो यहाँ हम इसको डायरेक्ट लिखते हैं, क्या लिखेंगे, लिमिट एच, ये है एच क्यूब, इसकी वैल्यू क्या आएगी, हमने सिग्मा एन स्क्वायर का फार्मूला पढ़ा है, n n plus one two n plus one by six, ये सिग्मा एन स्क्वायर आपने पढ़ा है, one square plus two square up to n square. लेकिन यहाँ पर नंबर ऑफ टर्म्स एक कम है तो एन को लिखेंगे एन माइनस वन, तो यहाँ बचेगा एन एन माइनस वन, फिर यहाँ लिखेंगे एन माइनस वन तो ये एन बचेगा, ये बचेगा two n minus one by six, ठीक है। अच्छा, सिग्मा एन की वैल्यू क्या पढ़ी आपने, n n plus one by two, और यहाँ पर एक स्टेप कम है तो ये क्या हो जाएगा, n minus one into n by two. अब आप क्या करें, इस एच को अंदर ले जाओ। अब चूंकि लिमिट आप जानते हैं यहाँ एच टेंस टू जीरो है और एन टेंस टू इन्फिनिटी है, हमने कहा कि लिमिट एन नहीं रख सकते डायरेक्ट इन्फिनिटी, इन्फिनिटी आंसर नहीं आ सकता। तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा आपको, इन्फिनिटी के लिए आपको पहले, पहले बताया जा चुका है, अगर एन इन्फिनिटी है तो वन अपान एन लाने की कोशिश करो, क्योंकि वन अपान इन्फिनिटी क्या हो जाता है, जीरो। देखिए मैं करता हूँ इसको, कहीं गलती ना हो, बस गलती होने के चांसेस में बहुत रहते हैं क्योंकि रब हो जाता है ना पूरा वो सिस्टम। देखिए लिमिट अभी फिलहाल हम लिखे दे रहे हैं, h tends to zero n tends to infinity. अब सावधान, देखो ये एच अंदर गया तो ये बच जाएगा आपका, ये एच क्यूब नहीं आएगा, एच स्क्वायर लिखा हुआ था, है ना, ये हो जाएगा एच क्यूब, है ना, और यहाँ से एन, ये एन है, यहाँ से एन कॉमन, यहाँ से एन कॉमन, बाहर एन क्यूब हो गया, यहाँ बचेगा one minus one upon n और two minus one upon n whole upon six, ठीक है, प्लस ये एच अंदर गया, यहाँ पर एच स्क्वायर हो गया, एच स्क्वायर, और ये एन है और यहाँ से एन कॉमन ले लो तो होगा एन स्क्वायर, बचेगा one minus one upon n upon two. अब लिमिट ऑपरेट करने जा रहे हैं, कैसे ऑपरेट करेंगे कि भैया इन्फिनिटी ना आ जाए कहीं, तो एन एच की जगह डायरेक्ट क्या रखोगे, थ्री, ठीक है, और एन की लिमिट इन्फिनिटी, तो तीन तरह करो तो सत्ताईस ही हो गया, ठीक, ये जीरो ये two into two by six plus N H को क्या लिखेंगे, थ्री, थ्री थ्री जा nine into one by two, दो तीन छः, तीन नवा सत्ताईस, तो नौ प्लस नौ बटे दो सत्ताईस बटे दो आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो this is the fourth question, ठीक है।
देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या कह रहा है, इंटीग्रल जीरो टू फोर, इसको आई मान लो फिलहाल, क्योंकि हर जगह आई लिखेंगे हम। X plus e to power two x, f x ये हो गया, ए जीरो हो गया, बी फोर हो गया और एच हो गया b minus a upon n, n h four हो गया। ये अब पीछे पड़ चुके, ज़्यादा हम डिटेल में नहीं जाएंगे। देखिए अब हम क्या लिखेंगे, आई बराबर एच, लिमिट क्या लिखी जाएगी, लिमिट लिखी जाएगी एच टेंस टू जीरो और n tends to infinity. H ये आएगा f zero plus f zero plus h plus f zero plus two h plus f zero plus three h, दो चार स्टेप लिखने पड़ेंगे, plus one plus f zero plus n minus one h. ठीक है, आप कहेंगे ठीक है, चलिए ठीक है तो अच्छी बात है। यहाँ केवल लिमिट लिख रहे हैं हम, आप लिख लीजिएगा पूरा। पहले x को रखो जीरो, तो यहाँ क्या आएगा zero plus e to power zero plus, फिर रखो जीरो प्लस एच बोले तो एच, तो यहाँ क्या आएगा h plus e to power two h, ठीक है, प्लस आप रखो टू एच, तो यहाँ आएगा two h plus e to power four h, ठीक है, आप कहेंगे ठीक है, प्लस फिर रखो थ्री एच, तो क्या आएगा, यहाँ आएगा three h plus e to power six h, हम कहेंगे ठीक है, आप कहेंगे ठीक है, प्लस सो ऑन प्लस यहाँ रखोगे एन माइनस वन एच, तो ये आएगा n minus one h into e to power two n minus one h, हम कहेंगे ठीक है, आप कहेंगे ठीक है, और हम इसको ब्रैकेट में बंद कर देंगे और हम इसको ब्रैकेट में बंद कर देंगे, आपको समझ में आ जाएगा। अब सावधान, लिमिट अभी ऑपरेट नहीं कर सकते क्योंकि लिमिट अभी नहीं हो पाएगी ना। देखिए ये जीरो, फिर यहाँ एच, यहाँ टू एच, यहाँ थ्री एच, यहाँ एन माइनस वन एच, तो हमने क्या किया, h plus two h plus three h plus so on plus n minus one h अलग कर दिया, बिल्कुल अलग कर दिया, ठीक, प्लस ई टू पावर जीरो बोले तो वन हो जाएगा, plus e to power two h plus e to power four h plus e to power six h plus so on plus e to power plus two n minus one h, ठीक, ये हमने बंद कर दिया, कर ली ब्रैकेट। अब सावधान, यहाँ तक नोट करें, फिर ऊपर अब करें क्योंकि हमारी राइटिंग गंदी है, वहाँ तक पैरों तक उसका क्वेश्चन लग चुका है। देखिए ये तो एच बाहर लिखा हुआ है, इसको छेड़ेंगे नहीं आप। अच्छा लिमिट ये लिखेंगे बार बार, अब लिख दिया तो लिख ही दिया हमने एच। देखो ये एच, इसमें एच कॉमन ले लूँ तो यहाँ क्या बचेगा, one plus two plus three up to n minus one, ठीक है, प्लस यहाँ देखिए सावधान, ये आपका फर्स्ट टर्म वन है, common ratio e to power two h है, ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन है, और ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन के एन टर्म का सम का फॉर्मूला आपने पढ़ा है a r to power n minus one upon r minus one, अगर आपको याद हो तो याद ही होगा। तो हम ये फॉर्मूला यहाँ अप्लाई कर रहे हैं। तो ए बोले तो वन, ठीक है, आर है e to power two h, तो e to power two h to power n minus one upon e to power two h minus one, ठीक है, ये हमने नोट कर दिया। अब आप ये पहले फॉर्मूला खोलिए, आप अभी हम बता चुके हैं one plus two up to n minus one को क्या लिखेंगे, n n minus one by two, ठीक है। तो ये हो गया लिमिट एच, ये आएगा एच, ये आएगा n, n minus one by two plus, इसको खोलिए जरा, e to power two n h minus one upon e to power two h minus one, ये नीचे माइनस वन है, ठीक है। अब इस एच को अंदर ले जाओ, लिमिट ऑपरेट करनी है, सावधान। देखो लिमिट कैसे ऑपरेट होगी, लिमिट यहाँ पर एच टेंड्स टू जीरो है, एन टेंड टू इन्फिनिटी है, एच अंदर गया तो ये एच स्क्वायर हो गया ना, यहाँ से एन कॉमन ले लो, यहाँ बाहर एन पहले से है तो ये हो जाएगा n square one minus one upon n upon two plus, अब यहाँ लफड़ा है, हमने एक देखिए अभी लिख लो, अच्छा h into e to power two n h minus one upon e to power two h minus one, सावधान। अब लिमिट ऑपरेट कैसे होगी समझिएगा, यहाँ तो मैं एन एच को रख दूंगा फोर, ठीक है, वन अपान एन को रख दूंगा इन्फिनिटी तो जीरो हो जाएगा। यहाँ पे देखिए एन एच को फोर रख देंगे चलेगा, यहाँ पर क्या करेंगे, ये तो एच को जीरो कर नहीं सकते ना आप, तो आपने एलेवेंथ में पढ़ा होगा कि अगर e to power x minus one upon x limit x tends to zero हो तो इसकी वैल्यू वन होती है, उल्टा भी हो सकता है, x upon e to power x minus one limit x tends to zero हो तो ये भी वन होता है, है ना। देखो यहाँ पर ई की पावर क्या है, टू एच, तो यहाँ भी क्या होना चाहिए, टू एच। तो हम करेंगे क्या, देखो थोड़ा सा टेक्निक लगाएंगे यहाँ पर, ये रब करता हूँ मैं, देखो अब देखिए जब वैल्यू यहाँ रखेंगे हम तो क-, क्या रखेंगे यहाँ पर, देखिए ध्यान से, हम एन एच को रखेंगे फोर, तो एन एच को फोर रखेंगे ना, यहाँ फोर का स्क्वायर है ना, तो कितना हो जाएगा सिक्सटीन और one minus zero upon two और प्लस, अब देखो यहाँ पर ये है h upon e to power E to power two h minus one और into e to power two n h minus one, है ना। यहाँ पर e to power two h है ना, ऊपर भी टू पावर टू एच होना चाहिए, तो टू एच से मल्टीप्लाई कर दिया, टू से टू से डिवाइड कर दिया, ठीक। अब लिमिट ऑपरेट करो, यहाँ पर लिमिट हमने रख दी है, यहाँ नहीं रखी है अभी, है ना, इसलिए हम यहाँ पर लिमिट फिलहाल एच टेंस टू जीरो लिख देते हैं। तो ये तो आपका हो गया एट प्लस ये वैल्यू वन हो जाएगी, तो one by two e to power n h को रखेंगे फोर, तो एट माइनस वन, इसको जब ओपन करेंगे आप तो ये वैल्यू क्या आएगी, ये वैल्यू आएगी आपकी eight plus e to power eight upon two minus one by two, तो ये आ जाएगा आपका टू ले लो एलसीएम, तो आठ दूनी सोलह plus e to power eight minus one upon two, तो पंद्रह plus e to power eight upon two. अब ये सही है नहीं है, सही है, उसके लिए क्या करेंगे, इसको डायरेक्ट इंटीग्रेट करो, एक्स का integral x square by two plus e to power two x का one by two e to power two x, limit operate करो जीरो से फोर, जब फोर रखोगे कितना आएगा, सोलह बटे दो आएगा, प्लस यहाँ फोर रखो कितना आएगा, तो e to power eight upon two आएगा, रखोगे माइनस तो इसका हो जाएगा जीरो, जीरो रखो जीरो, इसका आ जाएगा वन बाई टू, तो दो आठ सोलह, यही तो आ रहा है आपका कंसेप्ट, ठीक है। तो इस प्रकार से इंटीग्रेट कर लीजिएगा। तो this is the end of this chapter, next, next video then I will see, thank you.